दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का डीआर एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, आज का जो ये हमारा वीडियो है इसमें हम मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज यानी MES के अंदर जो 1070 ड्राइवर की वैकेंसीज के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो उसका एप्लीकेशन फॉर्म कैसे आपको फिल करना है, कौन सी वेबसाइट पे आपको विजिट करना है कि आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर पाएँ, उसके बारे में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे डाउट्स आ रहे थे कि सर एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है, कि हम कोई गलती ना कर दें, तो एक डिटेल वीडियो बना करके हमारे पास प्रेजेंट कर दीजिए। तो उसी के ऊपर मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ। आप वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखना, आपका कोई भी डाउट है वो नहीं बचेगा। देखिए यहाँ पे मैंने गूगल ओपन कर रखा है, यहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको एसएससी टाइप कर देना है और आपको सर्च कर देना है। हालांकि आप यूआरएल में भी फिल कर सकते हो, यहाँ पे S S C dot N I C dot in, तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। देखिए जो एसएससी का होम पेज है उस पर आप क्लिक करेंगे, जो सबसे ऊपर आपको वेबसाइट दिखेगी, जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस निकल करके आएगा। यहाँ पे राइट हैंड साइड में यानी दाहिनी तरफ आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड फिल करना है उन कैंडिडेट्स को जिन्होंने पहले से एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया हुआ है, जैसे सीजीएल हुआ, सीएचएसएल हुआ, एमटीएस का, या फिर दिल्ली पुलिस ड्राइवर का खुद एप्लीकेशन फॉर्म भरा हो किसी ने, तो उसके पास एक यूजर नेम पासवर्ड पहले से होगा, वो आप यहाँ से फिल कर सकते हैं। और हो गया है, आपके पास नहीं है तो यहाँ से फॉरगॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ पे अपना स्टेट और ईमेल आईडी डाल के दोबारा से आपके पास अपना यूजर नेम और पासवर्ड आ सकता है अगर एसएससी का आपने फॉर्म भरा है तो। ठीक है, अब अगर आपने एसएससी का फॉर्म पहले से नहीं भरा हुआ है और आप ड्राइवर का ये फॉर्म भरना चाहते हैं तो कैसे भरेंगे? देखिए यहाँ से आपको न्यू यूजर या रजिस्टर नाउ का ऑप्शन दिखेगा इसी तरफ यानी राइट हैंड साइड में ही, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद इस प्रकार का एक बेसिक डिटेल वाला परफॉर्मा आपके सामने आएगा। इसमें आपको तीन स्टेप क्लियर करने हैं, यानी एक तो basic details, additional and contact details और एक डिक्लेरेशन। ये तीन चीज़ आपको फिल करनी है तीन स्टेप्स में। तो यहाँ पे बेसिक नॉलेज ही आपके बारे में पूछी गई है, तो सारी आपको फिल करनी है। जैसे आपके पास आधार आईडी है या नहीं है, यस कर देना है अगर आपके पास आधार नंबर है तो। यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल कर देना है। सारी डिटेल्स जो आपकी नाम, father name, mother name, date of birth, matriculation की डिटेल्स हैं, रोल नंबर वगैरह है, जेंडर है, मोबाइल नंबर है, ठीक है। इसके अलावा ईमेल आईडी है, सारी चीज़ें आप यहाँ से भरेंगे और यहाँ पे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद नेक्स्ट जो डिटेल्स मांगेगा वो एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, यानी आप आपसे अगर कॉन्टैक्ट करना चाहिए एसएससी तो कैसे कर सकता है, तो यहाँ से वो सारी डिटेल आपको फिल करनी है। उसके बाद एक डिक्लेरेशन आएगा और फिर आप अपने इस रजिस्ट्रेशन को पूरा करेंगे, सबमिट कर देंगे।
जैसे ही सबमिट करेंगे उसके बाद आपके पास एक अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और, और इसके अलावा एक पासवर्ड जनरेट होगा, ठीक है। जो यूजर नेम और पासवर्ड है वो आपको कहाँ पे फिल करना है, जो मैंने आपको होम पेज पे बताया था। यहाँ पे लॉगिन आईडी वाले ऑप्शन पे यहाँ पे यूजर नेम में जो आपका यूजर नेम आपकी ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पर रिसीव हुआ है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। और इसके अलावा जो पासवर्ड आपने बनाया है यानी जनरेट किया है या आपके ईमेल आईडी पर रिसीव हुआ है वो पासवर्ड आपको यहाँ पे फिल करना है। और ये छोटा सा कैप्चा दे दे रखा है, यहाँ पे फिल करके और लॉगिन करेंगे। अब मैं आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ। देखो जैसे ही मैंने लॉगिन किया उसके बाद एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका डैशबोर्ड खुल जाएगा, यानी जो जो आप एप्लीकेशन फॉर्म अभी फिलहाल में भर सकते हैं उनकी डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी, जिसमें सबसे ऊपर आपको दिखेगा फेज सिक्स या यानी स्लैश दे रखा है 2023 स्लैश सिलेक्शन पोस्ट। यहाँ पे दे रखा है कि एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं 6 तारीख से, यानी 6 मार्च से। उसके बाद एप्लीकेशन एंड डेट है, यानी कब तक आप एप्लीकेशन फॉर्म भर पाएंगे, तो 27 मार्च 2023 रात को 11 बजे से पहले पहले आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। अभी आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, तो उसके लिए यहाँ पे अप्लाई वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, अप्लाई पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस दिखने शुरू हो जाएंगे, जैसे आपकी जर्नल डिटेल्स जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे या जब आपने पहली बार रजिस्ट्रेशन किया था एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, वो सारी की सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखनी शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ पे आपको चलना है आगे और कुछ डिटेल्स आपको खुद भरनी पड़ेंगी। कुछ है जो आपने पहले से भर रखी है वो ऑटोमेटिकली इसमें आ जाती हैं, कुछ आपको अभी इस फॉर्म के लिए भरनी पड़ेंगी। जैसे 15 नंबर पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है region to which the post belong, यानी आप किस रीजन से पोस्ट है वो अप्लाई करना चाहते हैं। तो रीजन आपको क्लिक करके यहाँ पे अपना सिलेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन आपको पता भी होगा कि मोस्ट ऑफ ड्राइवर की वैकेंसीज जो सिलेक्शन पोस्ट में निकली हैं वो नॉर्दर्न रीजन के अंदर निकली हुई हैं, और आपकी जो 1070 जो MES के अंदर है यानी मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज के अंदर, तो वो भी नॉर्दर्न रीजन के अंदर है। तो तसल्ली से अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे, आपको गलती नहीं करनी है। तो यहाँ से नॉर्दर्न रीजन फिल करेंगे। जैसे ही नॉर्दर्न रीजन फिल करेंगे उसके बाद यहाँ पे 16 नंबर पे पोस्ट कोड फिल करना है। अब पोस्ट कोड मैंने आपको बताया भी था कि आपकी पोस्ट कोड इनमें से आपको कौन सी सिलेक्ट करनी है। देखिए वैकेंसीज कौन कौन सी किस रीजन में निकली हुई हैं ड्राइवर के लिए जो इन सिलेक्शन पोस्ट के अंदर, इस पे मैंने डिटेल वीडियो बना रखी है। अगर आपने वो डिटेल वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर आप आराम से उस वीडियो को देख करके अपने हिसाब से एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब जो 1070 वैकेंसीज की बात कर रहा हूँ वो कौन सी पोस्ट कोड के अंदर निकली है, तो उसके लिए आपको चेक करना है या इनमें से देखना है कि एन आर बत्तीस छः सौ तेईस कौन सा है, क्योंकि मैंने आपको बताया था एन आर बत्तीस छः सौ तेईस आपको यहाँ पे ढूंढना है।
अब दोस्तों देखो पोस्ट कोड यहाँ पे एन आर बत्तीस छः सौ तेईस मैंने चूज करते ही यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा civil motor driver ordinary grade यानी ओजी, और यहाँ पे लेवल ऑफ पोस्ट मैट्रिकुलेशन ये आ गया यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो एसेंशियल क्वालिफिकेशन या experience etcetera related to the post has been read by me, यानी इसका मतलब ये है कि जो इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस मांग रखा है वो मैंने पढ़ लिया है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे टिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना एग्जामिनेशन सेंटर चूज करना है। जो भी रीजन, जिस रीजन से आप बिलोंग करते हैं उसके हिसाब से आप अपने नज़दीकी कोई भी एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे तीन प्रेफरेंस दे करके फिल कर सकते हैं। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं, अपना जो एक्स सर्विसमैन का कॉलम है वो यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद नीचे चलेंगे तो यहाँ पे मीडियम ऑफ स्किल टेस्ट, यानी स्किल टेस्ट किस लैंग्वेज में आप देना चाहते हैं। स्किल टेस्ट के लिए हिंदी या इंग्लिश आपको चूज करना है, तो आप अगर हिंदी में प्रेफर करेंगे तो हिंदी में आप अपना स्किल टेस्ट देंगे, और आपका स्किल टेस्ट तो ड्राइविंग टेस्ट होगा तो आप हिंदी मीडियम में कर दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। अब देखिए जब आप नीचे चलेंगे तो यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन का ऑप्शन दिखेगा। जैसे मान लो आपको पता भी है एसएससी आपको एज रिलैक्सेशन यानी उम्र में छूट देती है अपर एज के लिए। देखिए इसमें एज क्राइटेरिया वो 18 से 27 साल है। अब जिस कैंडिडेट की 28 साल उम्र हो गई और वो ओबीसी कैटेगरी में बिलोंग करता है तो उसे दो साल तक की छूट मिलेगी, और इसके अलावा जो एस सी एस टी में बिलोंग करते हैं उन्हें पाँच साल तक की छूट मिलती है। तो अगर वो एज में यानी उम्र में छूट चाहता है तो यहाँ से यस या नो कर सकता है। ठीक है, यस करेंगे तो जैसे यहाँ पे ऑप्शन आ गया ना, ओबीसी के लिए दो साल तक की छूट मिल गई। फिर ऐसे नीचे आएगा तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। देखो जिसको जरूरत है वही ले एज रिलैक्सेशन, इसमें सभी यस मत कर देना, जिसको एज रिलैक्सेशन चाहिए वो आप यहाँ पे फिल करेंगे, नहीं तो नो कर देना है। उसके बाद देखो यहाँ पे असेंशियल क्वालिफिकेशन दे रखी है, जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपको जो मैंने आपको वीडियो में बताया था सेम एज इट इज यहाँ पे बताया हुआ है कि टेंथ पास आप होने चाहिए, एच एम वी लाइसेंस आपके पास होना चाहिए और तीन साल तक का मोटर कार का एक्सपीरियंस होना चाहिए, यानी एल एम वी लाइसेंस का आप मान सकते हैं। एच एम वी लाइसेंस आपके पास होना चाहिए और एल एम वी का मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। अब जिन कैंडिडेट्स के पास एच एम वी का ही एक्सपीरियंस है तीन साल का, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप इस पर क्लिक करके और ये ऑप्शन चूज कर लेना। उसके बाद यहाँ से सब्जेक्ट चूज करेंगे तो एनी सब्जेक्ट आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे अपना हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो फिल करना है। अब इसमें मिनिमम आपको टेंथ तो डालनी ही डालनी है, यानी मैट्रिकुलेशन आप यहाँ पे डालेंगे ही डालेंगे, और हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो भी आपकी है plus two, graduation, post graduation, वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए डिटेल्स ऑफ वर्क एक्सपीरियंस। देखो आपका वर्क एक्सपीरियंस का मतलब ये है कि कहाँ पे आपने गाड़ी चलाई है, कितने दिन का आपका एक्सपीरियंस है, उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी है। नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, किस प्राइवेट संस्था, किस डिपार्टमेंट, किस फर्म के अंदर आपने काम किया है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। डेजिग्नेशन क्या था, यानी ड्राइवर का पद था तो आप यहाँ पे पद का नाम फिल करेंगे। नेचर ऑफ ड्यूटीज़, यानी ड्यूटी का किस प्रकार का प्रकार था, दिन में करते थे, रात में करते थे, किस प्रकार की ड्यूटी आप करते थे, वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब आपके पास यहाँ से एलएमवी का तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है तो कब से लेके कब तक आपने वहाँ पे काम किया है वो मिनिमम तीन साल तो होना ही चाहिए। ज़्यादा आपके पास पाँच साल हो, दस साल हो, वो ज़्यादा मायने नहीं रखता। मिनिमम तीन साल तो आपका वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे दिखना चाहिए। तो यहाँ से आप अपनी डेट है वो चूज कर सकते हैं जो आपके एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट पे लिखी हुई है, तीन साल के एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट पे। यहाँ पे जैसे अपने वर्क एक्सपीरियंस की डिटेल्स आप फिल करेंगे, उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपना फोटो और सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। अब आपका फोटो किस प्रकार का होना चाहिए और कब से पहले का कब से बाद का होना चाहिए वो यहाँ पे बताया गया है। आपकी फोटो होनी चाहिए 6 दिसंबर 2022 के बाद की, ठीक है। और जो सैंपल है वो भी दे रखा है यहाँ पे, सैंपल्स ऑफ फोटोग्राफ एक्सेप्टेबल और नॉन एक्सेप्टेबल। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दे रखा है, ये आपको सैंपल दिखा रखा है। आपकी आंखें, नाक, कान और चेहरा है वो ब्लर नहीं होना चाहिए। इस प्रकार की जो फोटो वो चल जाएगी, ऐसी जो फोटोज है वो नहीं चलेंगी, उससे आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना अपनी फोटोग्राफ का। अगर डेट नहीं लिखी तो चल जाएगा, लेकिन अगर डेट लिख दी और चेहरा नहीं दिख रहा तो फिर फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। और ऐसे ही सिग्नेचर, सिग्नेचर आपके क्लियर होने चाहिए। उसके बाद फॉर्म आपका फिल हो जाएगा। यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है और ये जो छोटा सा कैप्चा आपको फिल करके और यहाँ से प्रीव्यू लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। जैसे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद जो भी आपने डिटेल्स फिल करी हैं वो आपके सामने आ जाएंगी, ठीक है। आप उनको दोबारा से वेरीफाई करेंगे, अगर गलत हुआ कुछ उनमें से तो नीचे एक एडिट का ऑप्शन आएंगे तो एडिट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका फॉर्म सही है तो नीचे आपका सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। अब देखिए जैसे ही आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देंगे तो वो आपको रिडायरेक्ट करेगा आपकी पेमेंट के लिए। देखिए जिनके लिए फ़ी अप्लीकेबल है यानी जिनके लिए एग्जम्प्टेड नहीं है, जैसे जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी, तो उनको सौ रुपये फ़ी देनी होती है एसएससी को। तो फिर वो रिडायरेक्ट कर देगा पेमेंट के लिए, वहाँ से आप अपनी पेमेंट डिटेक्ट करके और दोबारा से फिर कहाँ पे आ जाओगे, अपने एप्लीकेशन फॉर्म की तरफ, यानी एक डैशबोर्ड की तरफ आप आ जाओगे। जैसे ही डैशबोर्ड की तरफ आप आओगे तो आपका जो प्रिंट है वो कहाँ से आप अपना डाउनलोड कर पाएंगे और पेमेंट का स्टेटस है वो कहाँ से चेक कर पाएंगे। अब देखो यहाँ पे जैसे ही अपने डैशबोर्ड पे आप आओगे तो यहाँ से काफ़ी चीज़ें आपको दिखेंगी। जैसे यहाँ पे अप्लाई वाले ऑप्शन पे तो आपने क्लिक ही किया था जिसमें आपने एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट किया है। यहाँ पे प्रिंट वाला ऑप्शन दिखेगा, तो अगर आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट लेना चाहते हैं तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। पेमेंट आपकी पेंडिंग रह गई, एप्लीकेशन फॉर्म आपका सबमिट हो गया, लेकिन उससे पहले पेमेंट आपकी पेंडिंग रह गई, तो इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। पेमेंट सबमिट हुई है नहीं हुई है वो स्टेटस चेक करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना, पेमेंट स्टेटस वाले ऑप्शन पे, ठीक है। एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना। पेमेंट अगर सबमिट नहीं हुई तो डबल वेरिफिकेशन पेमेंट पर क्लिक करके देख लेना कि भाई दो बार आपको पेमेंट करने की ज़रूरत है या नहीं है। तो सारे के सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। और अगर आपका फॉर्म सबमिट हो गया, पेमेंट भी डिटेक्ट हो गई है, तो उसके बाद लास्ट में प्रिंट लेने के लिए आप इस ऑप्शन पे क्लिक करके, यानी प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आपको सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं शुरू से लेकर के लास्ट तक, जितने भी इन्फॉर्मेशन, जितनी भी चीज़ें थी वो सारी की सारी आपकी क्लियर हो गई होंगी। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मेरे को बता देना। नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही मैं आपके लिए कोई वीडियो लेके आऊँगा उसमें सारे के सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों पर शेयर कर देना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आगे भी ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। Thank you so much.